SSC MTS English की क्लासेस की बात करेंगे, कंटिन्यू करने जा रहे हैं। इंग्लिश वोकैब वाला आज डे टू रहने वाला है। इससे पहले डे वन हम कवर कर चुके थे। डे वन कवर करने के बाद आपका रिस्पॉन्स आया था, कुछ स्टूडेंट्स का कहना था कि ये डिफ़िकल्ट है और ये कुछ कह रहे थे ईजी है। तो उसके बाद हमने डिसाइड कर था एक ऐसी वीडियो लाएंगे जिसमें आपको समझ आ जाए SSC MTS के एग्जाम में क्वेश्चंस किस तरह से आते हैं। तो वोकैब में 2022 में किस तरह से क्वेश्चंस आए थे वो वीडियो भी आपको बनाकर हमने अपलोड कर दी। उसमें हमने क्वेश्चंस आपको बता दिए किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, तो वो भी आपने देख ली। वो दोनों वीडियोस जो हैं वो हमने ऐड कर दी हैं एसएससी english वाली प्लेलिस्ट में। अब हम आगे आज डे टू कवर कर रहे हैं। यहाँ पे नेक्स्ट टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम में आने के चांसेस हैं। लास्ट की वीडियो में आपको बताया था हम किस तरह के क्वेश्चंस लाया करेंगे, तो वही हम स्टार्ट कर रहे हैं। स्टार्टिंग के दिन है तो बेसिक बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। तो तैयार हो, स्टार्ट करते हैं। आज के english के क्वेश्चंस की बात करेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। उससे पहले मैं एक बात आपको और क्लियर कर दूं, जिन्होंने भी SSC MTS का टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखा है तो वो डायरेक्टली जाएंगे english वाले सेक्शन में, वहां पर आपको इन क्वेश्चंस का टेस्ट मिल जाएगा। तो आप वीडियो देखने से पहले भी आप उनको अटेम्प्ट कर सकते हो, आपको करेक्ट आंसर मिल जाएंगे। बाकी एक्सप्लेनेशन के लिए आप ये वाली वीडियो देख ही सकते हो। इसका बेनिफिट क्या होगा आने वाले टाइम पे, जैसे मान के चलो आज डे टू है, ठीक है, तो डे टेन तक पहुंच गए या डे ट्वेल्व तक पहुंच गए हो, तो इन सभी की रिवीजन करनी, तो रिवीजन करने का सबसे बेस्ट क्या है, आप क्विज अटेम्प्ट करो। तो डे टू का क्विज भी मिलेगा, डे थ्री का क्विज भी मिलता जाएगा। आप क्विज अटेम्प्ट करते जाओ, आपकी रिवीजन अपने आप होती जाएगी। वो बेस्ट वे है। तभी जो भी क्वेश्चन आपको करवाता जाऊंगा वो सभी के सभी टेस्ट सीरीज में ऐड करता जाऊंगा। तो आज जो पहला दिन आपके सामने है, select the wrongly spelled word. ये चार ऑप्शंस आपको दिए गए थे और ये एग्जाम में SSC Exam में आए हुए क्वेश्चन हैं, ठीक है। एमटीएस एग्जाम को छोड़ के बाकी जितने भी एग्जाम है वो वाले क्वेश्चंस मैं कवर कर रहा हूँ। कुछ क्वेश्चंस वो कवर होंगे, कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे। तो इन चारों में से गलत स्पेलिंग कौन से हैं आपको वो बताना है। सीजीएल एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है 2019 वाला। एक्सप्लोइट के स्पेलिंग गलत हैं, एक्सप्लिसिट के गलत हैं, एक्सपायर के गलत हैं, एक्सप्लोड के गलत हैं। एक्सप्लोटेशन आपने सुना होगा, एक्सप्लोइट की बात करेंगे, उसमें ये स्पेलिंग होते हैं, ई तो आता ही नहीं है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि रॉन्ग स्पेलिंग वाला वर्ड ही हमको बताना था। अब सिंपल तरीका क्या है, आपको जब भी टाइपिंग करनी है ना, तो टाइपिंग के टाइम पर आपको ध्यान रखना है, स्पेलिंग्स का ध्यान रखना है, और जब भी कोई भी वर्ड आप देख रहे हो उसे ध्यान से देखो, क्योंकि Spelling mistakes आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसको आपको इंप्रूव करना ही होगा। सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है, कहा गया ये एज आ गया गलती से, a student who idly or without excuse absents himself or herself from school. अब इसके लिए आपको एक One Word बताना था, यानी कि One Word substitute. ये भी सीजीएल एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि सीजीएल के मैं क्वेश्चन क्यों ला रहा हूँ, क्योंकि सीजीएल के जो पुराने क्वेश्चन होते थे या सीएचएसएल के पुराने क्वेश्चन होते थे वो कई बार डायरेक्टली एमटीएस में पूछ ले जाते हैं, इसीलिए।
एज ए स्टूडेंट, एक स्टूडेंट जो अब मतलब बिना एक्सक्यूज़ के या अपनी मर्जी से जो है वो स्कूल में जाता नहीं है, एबसेंट रहता है वहाँ से, उसके लिए एक वर्ड कौन सा यूज़ करोगे? ऑप्शन आपके सामने है, ट्रूएंट यूज़ करोगे, ये वैग्रेंट यूज़ करोगे, या एटिनरेट यूज़ करोगे, या माइग्रेंट यूज़ करोगे। देखो ट्रूएंट वर्ड जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका मतलब यही है जो आपसे पूछा गया, जो एबसेंट रहता है स्कूल से वॉलंटरी या खुद जाता नहीं स्कूल वगैरह में, उसके लिए जो हम वर्ड यूज़ करते हैं वो ट्रूएंट वर्ड यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगर हम बात करेंगे वैग्रेंट की तो इसका मतलब आवारा वगैरह होता है उसको बोला जाता है। तो हालांकि इसमें स्कूल से अलग है ये, मतलब आपको एग्जैक्ट मीनिंग बताना था, है ना। तो एटिनरेट का मतलब हो जाता है जो मतलब ट्रैवल करता रहता है, कभी उसको घूमने का शौक वगैरह तो उसके लिए यूज़ करते हैं। और माइग्रेंट आपको पता ही, जो एक जगह से दूसरी जगह पे जाएगा चाहे किसी भी पर्पज से, वो माइग्रेंट कहलाएगा। तो जो यहाँ पर क्वेश्चन था उसका जो करेक्ट आंसर है वो ट्रूएंट यानी कि option number A correct answer हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। Select the antonym of the given word expansion. अब देखिए ये भी सीरियल में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, और ये डेली के टेन क्वेश्चन इसीलिए क्योंकि आपको डिफिकल्ट भी लगता है, है ना। तो एक दिन में सभी Antonyms तो कवर नहीं कर पाओगे, सभी phrases तो कवर नहीं कर पाओगे, लेकिन डेली बेसिस पे आप टेन टेन याद करना स्टार्ट करोगे। अब ये जस्ट जनवरी मंथ एंड हो रहा है, फेब का मंथ है, मार्च का मंथ है, अप्रैल का भी काफ़ी टाइम आपको मिलेगा। तो अगर आप डेली बेसिस पे दस याद कर रहे हो तो वहाँ तक पहुँचते आप कितने सारे वर्ड्स याद कर लोगे। और आने वाले टाइम पे हो सकता है हम इसकी क्वांटिटी बढ़ा दें, दस की जगह पंद्रह क्वेश्चन भी कर देंगे, तो आपको बहुत सीखने को मिलेगा। डेली बेसिस पे कम कम करके आप एट द एंड बहुत कुछ सीख जाओगे। इसके नोट्स भी आप अपने बना सकते हो, वो और बेटर रहने वाला आपके लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री में कहा गया सेलेक्ट द antonym. Antonym मतलब अपोजिट मीनिंग। अपोजिट मीनिंग बताना किसका? एक्सपेंशन का। तो आसान है, एक्सपेंशन का मतलब क्या होता है? एक्सपेंड करना, मतलब कुछ चीज़ फैल रही है, बढ़ रही है, उसके लिए हम एक्सपेंशन बोलेंगे, है ना। तो इसका उल्टा मतलब बताना था। तो इन्फ्लेशन भी एक तरह से बढ़ने, जैसे प्राइसेस बढ़ गए, महंगाई बढ़ गई, इन्फ्लेशन भी बढ़ना हुआ, तो तो सेम हो गया भाई, इसको हम उल्टा नहीं बोल सकते। आगे चलेंगे, ऑगमेंटेशन की बात करेंगे, ये भी एक तरह से किसी चीज़ का बढ़ना हो गया, एक्सटेंशन भी एक तरीके से किसी चीज़ का बढ़ना ही हो जाता है। कंप्रेशन हो जाएगा उल्टा, एक्सपेंशन बढ़ना, कंप्रेशन कम होना, तो कंप्रेशन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात कर लेते हैं। Select the antonym of the given word scarce. ये जो वर्ड आपके सामने दिया गया है स्केर्स, इसका आपको उल्टा मतलब बताना है। इसका मतलब क्या होता है? जैसे मतलब स्केर्सिटी, कमी हो गई किसी चीज़ की ना, स्केर्सिटी ऑफ फूड, खाने की कमी हो गई है, तो वो स्केर्स की बात करेंगे, इसका मतलब होता है कमी होना, ये कम होना किसी चीज़ का। अब इसका उल्टा आपको बताना था, तो कम होने का उल्टा का जो ज़्यादा होना। अब ये स्कैंटी, इसका मतलब भी बहुत छोटा होता है, ये भी कम, फ्यू भी कम होता है, सेल्डम होता है जो रेयरली हो, है ना। तो आपको बताना था कि जो ज़्यादा हो, तो प्लेंटीफुल है तो जो ज़्यादा अमाउंट में होगा, तो इसका सही जो अपोजिट है वो प्लेंटीफुल ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे चलते क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करेंगे। Select the wrongly spelled word. जो Spelling मिस्टेक है यहाँ पर आपको वो बताना है, कौन सा स्पेलिंग गलत है। देखो करियर की बात करेंगे, करियर के स्पेलिंग बिल्कुल सही है। कैलस की बात करेंगे, कैलस मतलब जो निर्दयी होता है, जो दयालु वगैरह नहीं होगा, not who is not kind, उसके लिए यूज करते हैं कैलस वर्ड, तो ये भी स्पेलिंग बिल्कुल सही है, ये भी सही है। कैलेंडर के स्पेलिंग अगर आपको देखोगे ध्यान से तो गलत मिल रहा है, कैलेंडर के स्पेलिंग तो ये हो जाएंगे ना, तो कैलेंडर के स्पेलिंग यहाँ पे गलत देखने को मिल रहा है, C A L E N D हो जाएगा, तो यहाँ पे कैलेंडर के स्पेलिंग में गलती आपको देखने को मिल रही है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर लेते हैं। Select the synonym of the given word chronic. Chronic का आपको synonym बताना है। फिर से जितने भी अभी क्वेश्चन डिस्कस करें सिक्स क्वेश्चन, ये सभी आए हुए एग्जाम में, इसके बाद जो क्वेश्चन होंगे वो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे। क्रोनिक का आपको अप्रोप्रिएट synonym बताना है, इसका सही मतलब आपको बताना क्या हो सकता है। देखो क्रॉनिक की बात करेंगे तो कोई काफी जैसे कोई बीमारी बोलते हैं क्रॉनिक डिजीज है ना, इस तरह जो काफी लंबे समय से चल रही हो उसके लिए हम क्रॉनिक यूज कर सकते हैं। तो इसका synonym बताना है, सेम मीनिंग बताना है, और इसका सेम मीनिंग परसिस्टेंट हो जाएगा ना। परसिस्टेंट का मतलब भी ये होता है जो काफी समय से चल रहा हो इस तरीके से। तो क्रॉनिक के जैसे कांस्टेंट भी बोल सकते हो, कंटिन्यूस भी बोल सकते हो, तो परसिस्टेंट यहाँ पे एग्जैक्ट synonym हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लेते हैं। कहा गया है अ पर्सन, एनिमल और plant much below the usual height. एक पर्सन हो, चाहे कोई एनिमल की बात करो चाहे प्लांट की बात करो, जिसकी हाइट नॉर्मल से कम हो उसके लिए हम क्या वर्ड यूज करेंगे? विजार्ड, ड्वार्फ, क्रिएचर या फिर विच। देखो ये तो हो गया डाइन वगैरह जो मतलब भूतनी वगैरह उसके यूज करते हैं। क्रिएचर की बात करेंगे कोई भी लिविंग थिंग हो जाएगी। विजार्ड जादूगर के लिए यूज करेंगे। ड्वार्फ होता है ना जो हाइट से कम रहता है, ड्वार्फ बोना कह सकते हो। Option number B correct answer हो जाएगा। तो इसका उल्टा गाइंट हो जाएगा ना, गाइगेंटिक हो जाएगा। तो यहाँ पे ड्वार्फ यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा जिसकी हाइट थोड़ी कम रहती है। और आपको बताना चाहूँगा जिसने एमटीएस का टेस्ट सीरीज नहीं ज्वाइन करा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाके ज्वाइन करो। प्राइस सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। कई तरह के और भी टेस्ट सब्जेक्टिव मिलेंगे, तो जाके ज्वाइन कर लो। मॉक टेस्ट भी मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम आने वाले समय पर, तो वो जाके ज्वाइन कर लो, आपको वहाँ पे बेनिफिट मिलने वाला है। और जिसने टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन करा, टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा। टेलीग्राम का बेनिफिट ये है कि वहाँ पे डिस्कशन के लिए भी थोड़ा टाइम आपको दिया जाता है, बाकी वहाँ पर भी हमने एमसीक्यू स्टार्ट कर दिए हुए हैं और स्टडी मटेरियल भी हम कभी कभी वहाँ पे शेयर करते रहते हैं। Select the appropriate meaning of the given expression at a stone's throw. जो आपको देखने को मिल रहा है at a stone's throw, idiom phrases से क्वेश्चन है, उसका मतलब क्या होता है? नाम से पता लग रहा है एट अ स्टोन थ्रो, मतलब स्टोन के थ्रू भी वहां तक पहुंच सकते हैं ना, इस तरह से समझ सकते हो। जो बड़े कम डिस्टेंस पे हो, वेरी नियर, ये इसका सही जो है वो मीनिंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की बात कर लेते हैं। Select the synonym of the given word indigenous.
इंडिजिनस का सही मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब स्वदेशी, अपने देश का बना हुआ, तो नेटिव यहाँ पर जो है वो बिल्कुल सही मतलब हो जाएगा इसका। तो अभी तक सभी क्वेश्चंस उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो रहे होंगे, किसी तरह का आपको डाउट यहाँ पर नहीं रह रहा होगा। चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो आपके सामने स्क्रीन में चल रहा है, select the synonym of the given word feeble. ये जो वर्ड आपको देखने को मिल रहा है इसका सेम मीनिंग क्या हो जाएगा आपको वो बताना है। फीबल, देखो फीबल की बात करेंगे, इसका ये मैं आपको होम टास्क दे रहा हूँ बट आपको हिंट दे रहा हूँ। फीबल का मतलब हो जाएगा वो जिसमें एनर्जी थोड़ी कम हो या पावर थोड़ी कम हो, उसके लिए हम यूज करते हैं फीबल वर्ड, है ना। जनरल, जनरल वे में कहा जाए थोड़ी उसमें एनर्जी कम होगी, पावर कम होगी, उसके लिए हम फीबल वर्ड यूज करते हैं। अब आप मुझे बता दो इसमें से सेम मीनिंग कौन सा हो सकता है, वो करेक्ट आंसर जो है वो आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। फिलहाल आज की वीडियो को एंड करेंगे, इसे भी हम ऐड कर देंगे english की प्लेलिस्ट में, वहां पर जाके आप देख सकते हो। तो thank you, जय हिंद।